Hi friends welcome to all और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो टॉपिक है वो Oral Submucous Fibrosis से रिलेटेड है। Oral Submucous Fibrosis में हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इस बीमारी को हमें कितना सीरियस लेने की ज़रूरत है। तो सबसे पहली चीज़ की जो Oral Submucous Fibrosis है ये आपके हैबिट के कारण आपको हुआ है। मीन्स जो आपका गुटखा च्यूइंग का हैबिट है या बिटल नट च्यूइंग का हैबिट है उसके कारण से ये Oral Submucous Fibrosis हुआ है आपको। तो सबसे पहले चीज़ कि आपको ये हैबिट क्विट करना होगा और जब आपने एक बार हैबिट को छोड़ दिया तो डिपेंड करता है कि आप जिस स्टेज में इसको छोड़ते हैं, मीन्स आपकी सीवियरिटी क्या है। तो अगर आपकी सीवियरिटी ज़्यादा है मीन्स आपको ज़्यादा केयरफुल होने की आवश्यकता है। तो हम ये सीवियरिटी कैसे समझेंगे कि Oral Submucous Fibrosis का जो ये जो फॉर्म है वो किस प्रकार का है, ये माइल्ड है, मॉडरेट है या सीवियर है। तो जैसे कि अगर वेरी माइल्ड केसेस की बात करें हम तो वेरी माइल्ड केसेस में किसी भी प्रकार का बैंड नहीं होता है, ओनली बर्निंग सेंसेशन patient को फील होता है। लेकिन जैसे ही माइल्ड से हम आगे बढ़ जाएंगे तो जैसे कि अगर माइल्ड को भी देखें तो माइल्ड में लाइट फाइब्रस बैंड आपको मिलेंगे। लेकिन जैसे ही हम लोग मॉडरेट स्टेज की बात करेंगे, मॉडरेटली जो moderately advance Oral Submucous Fibrosis है उसमें क्या होता है कि आपकी माउथ ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है और ये जो है ये ट्वेंटी टू थर्टी एम एम के बीच में होती है। जबकि advance Oral Submucous Fibrosis में mouth opening less than twenty M M होती है। तो ये जो आ, हमारा जो माउथ ओपनिंग है वो धीरे धीरे कम होता जाता है, तो इससे बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। मीन्स आप अच्छे से खा नहीं पाते हैं, प्लस कुछ ऐसे पैचेज जो कि करेक्ट नहीं हो पाते हैं। जैसे Oral Submucous Fibrosis में ब्लैंचिंग होती है, आपकी जो म्यूकोसा है वो कंप्लीट वाइट हो जाती है। तो जब आपकी म्यूकोसा वाइट होती है तो वहाँ पे वैस्कुलरिटी कम होती है, मीन्स वहाँ पे जो ब्लड सप्लाई है वहाँ पे कम होती है। जो नीचे की सतह है वहाँ पे वैसो कंस्ट्रिक्शन होता है और वहाँ पे ब्लड सप्लाई कम होती है। लेकिन जैसे ही आप देखेंगे कि Oral Submucous Fibrosis में एक स्टेज के बाद क्या होता है कि रेड चेंजेज आना शुरू हो जाता है। अब ये जो रेड चेंजेज है इसे हमें किस प्रकार लेने की आवश्यकता है। तो Oral Submucous Fibrosis में जैसा आप फोटो में देख रहे हैं कि इरिथमेटस चेंज हुआ है, तो ये इरिथमेटस चेंज अगर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, मीन्स ये हील नहीं हो पा रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए। तो इस तरह का जो चेंज है Oral Submucous Fibrosis के लिए थोड़ा सा ख़तरनाक माना गया है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो आ, आपको लगेगा कि इरिथ्रोप्लेकिया टाइप का चिन्ह बन गया है, मीन्स रेड पैच, बट ये एक्चुअली ल्यूकोप्लेकिया और इरिथ्रोप्लेकिया जो है वो that is different thing, but यहाँ पे OSF में एक रेड पैच बना है, मीन्स इरिथ्रोप्लैकिक चेंज आया है। इरिथ्रोप्लैकिक चेंज मीन्स उसके टाइप जैसा चेंज आया है। तो ये इरिथ्रोप्लैकिक चेंज जो है ये खुद से रिवर्सेबल नहीं होगा। जब ये खुद से रिवर्सेबल नहीं होगा तो आपको क्या करना चाहिए? तो जैसे कि Oral submucous fibrosis में मल्टीपल जो विटामिन और जो मेडिसिन की थेरेपी होती है, या फिर यूँ कह लें आपकी जो इंजेक्शन थेरेपी होती है या वर्सेटाइल ट्रीटमेंट होता है मॉडलिटीज़, तो इन सब को यूज करने के बाद भी अगर red patch means erythroplakic change आया है तो आपको सतर्क होने की ज़रूरत है। वो इसलिए क्योंकि जो इरिथ्रोप्लैकिक चेंज है वो कभी-कभी early invasive squamous cell carcinoma में कन्वर्ट हो जाता है। तो इरिथ्रोप्लैकिक चेंज अगर काफ़ी टाइम से है, मीन्स अगर वो two M M to five M M है या फिर फाइव से सेवन हो जा रहा है पंद्रह दिन बाद, या सेवन से नाइन हो जा रहा है पंद्रह दिन बाद, तो आपको यहाँ पे सतर्क होने की आवश्यकता है। और यहाँ पे अब इरिथ्रोप्लैकिक पैच के लिए आपको यहाँ पे इसके एक्सीजन के लिए जाना चाहिए। आफ्टर सर्जिकल एक्सीजन क्या है कि अगर हम लोग ऐसे ही जो वुंड है उसे सेकेंडरी हीलिंग के लिए जब छोड़ते हैं तो चूँकि आपको Oral submucous fibrosis पहले से है और अगर हम लोग इसे सेकेंडरी हीलिंग के लिए छोड़ते हैं तो आपकी माउथ ओपनिंग और ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड हो जाएगी। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें जो जहाँ भी सर्जरी होती है वहाँ पे वो क्या करते हैं कि स्किन ग्राफ्ट यूज करते हैं, जिससे कि जो भी आपका लीजनल एरिया था जहाँ पे इरिथ्रोप्लैकिक पैच बने हुए थे वो पैच को हटा दिया जाता है और वहाँ पे स्किन ग्राफ्ट किया जाता है। मीन्स जो आप ही की जो अलग साइट है स्किन की, वहाँ से स्किन लेके वहाँ पे ग्राफ्ट किया जाता है। तो ये जो प्रोसेस है, ये जो ग्राफ्टिंग है, उसके बाद क्या होता है कि जो लीजनल पार्ट रिमूव हो गया है और वहाँ पे अब कार्सिनोमेटस चेंज होने की जो चांसेज है वो काफ़ी घट जाती है। लेकिन अगर आप जो इरिथ्रोप्लैकिक चेंज हुआ है जो Oral submucous fibrosis में एडवांस स्टेजेस में देखा जाता है, इस चेंज को अगर आप ऐसे ही छोड़ देंगे तो वो early invasive squamous cell carcinoma में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर हम लोग इसका पहले ही इलाज करवा लेते हैं तो हमें दो थेरेपी और नहीं लेनी पड़ती है। मीन्स सिर्फ एक्सीजन हुआ, patient की स्किन ग्राफ्टिंग हुई और उसके बाद patient क्योर हो जाता है। लेकिन अगर हम लोग इरिथ्रोप्लैकिक चेंज को अगर हम लोग छोड़ देते हैं और फिर से आ, हम लोग कंटिन्यू रखते हैं मेडिसिन के सपोर्ट में ही कि ये चेंज रिवर्सिबल होगा, तो ऐसा नहीं हो पाता है। तो क्या होता है कि early invasive squamous cell carcinoma, जैसा आप फोटो में देख रहे हैं कि जो पहले रेड पैच बना और उसके बाद कई patient में देखा गया है कि अल्सरो प्रोलिफरेटिव ग्रोथ हो जाता है, मीन्स वहाँ पे एक ग्रोथ निकल आता है जो कि जिसे जो काफ़ी ग्रोथ जो होता है वो खुद से रिवर्सेबल नहीं होता है। और जब इसकी बायोप्सी की जाती है तो ये early invasive squamous cell carcinoma में कन्वर्ट हो चुका होता है। तो अगर एक बार आपकी जो बीमारी है वो कार्सिनोमा में चेंज हो गई तो आपको जो ट्रीटमेंट मॉडलिटीज़ है उसमें एक सर्जिकल एक्सीजन के बाद जैसे कि कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी, ये सारा कुछ आपको लेना पड़ेगा। तो आपकी जो ट्रीटमेंट मॉडलिटीज़ है उसमें और ज़्यादा ट्रीटमेंट का जो मोड होगा वो एग्रेसिव हो जाएगा। तो उससे पहले ही आपको जब भी Oral submucous fibrosis के केस में रेड चेंजेज आए जो कि हील नहीं हो रहा है और आपको बर्निंग सेंसेशन में कोई भी कमी नहीं आ रहा है, तो आपको सतर्क होने की वहाँ पे ज़रूरत है। और अगर आप इस चीज़ को अवॉइड करेंगे तो इन फ्यूचर जो है वो कार्सिनोमा में चेंज हो जाएगा। तो ये जो आज का वीडियो था गाइज़, ये टोटली Oral submucous fibrosis से रिलेटेड था और इसके क्या-क्या जो एडवांस स्टेज होते हैं उसमें क्या चेंज आ सकता है, इस पे ये कंप्लीट वीडियो था। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और इस तरह की जानकारी से जुड़ने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.